अब आगे देखते हैं। प्रभु ही चित है पुण्य चितव मही, राजत लोचन लोल, खेलत मन से ज़मीन जुग, जनु विध मंडल डोल। प्रभु ही चित पुण्य चितव मही, सीता जी ने राम जी को देखा और फिर पुण्य चितव मही मही माने धरती, फिर धरती को देखा, नीचे देखा, राजत लोचन रोल, इस प्रकार उनके नेत्र इस प्रकार सुवहमान हो रहे हैं। खेलत मनसिज मीन जन जुग जन विधि मंडल डोल। विधि मंडल माने चंद्रमा का मंडल। मानो चंद्रमा के मंडल में मनसिज मीन, मनसिज माने कामदेव की मछलियाँ, जुग माने दो, खेल रही हूँ, डोल रही हूँ। गिरा अलिन मुख पंकज रोकी, प्रगट न लाज निशा अविलोकी। गिरा अलिन मुख पंकज रोकी। तुलसीदास जी कह रहे हैं कि सीता जी की वाणी रूपी भ्रमरी को उनके मुख रूपी कमल ने रोक रखा है। अलिन माने भौरा। तो सीता जी कुछ कहना चाह रही हैं, वाणी रूपी भौरे उड़ना चाह रहा है, लेकिन मुख रूपी पंकज, मुख रूपी कमल ने उस भौरे को उड़ने नहीं दिया। अर्थात सीता जी की भ्रमरी रूपी वाणी को मुख रूपी कमल ने रोक रखा है। प्रकट न लाज निशा अवलोकी, और लाज रूपी रात्रि को देखकर वह प्रकट नहीं हो रही है। लोचन जल रह लोचन कोना, जैसे परम कृपन कर सोना। और आँखों का जो जल है, आँखों में, नेत्रों में जो जल है, वो कोने में ही रह जाता है, आँखों के कोने में ही रह जाता है, वहाँ से नीचे नहीं उतरता है। जैसे परम कृपन कर सोना, जिस प्रकार कृपण माने कंजूस, परम माने भारी कंजूस का जो धन है, सोना मतलब धन है, धन संपत्ति है, वो गड़ा की गड़ा रह जाता है। उसी प्रकार सीता जी की नेत्रों में जो जल है वो भी नेत्रों में ही रह जाता है। सकुची व्याकुलता बढ़ जानी, धर धीरज प्रतीत उर आनी। और अपनी व्याकुलता को बड़ा हुआ जानकर सीता जी सकुचा गईं और धर धीरज प्रतीत उर आनी, और हृदय में धीरज रखकर विश्वास ले आई। धर धीरज प्रतीत उर आनी, हृदय में विश्वास रखकर ये प्रतीत उनके मन में आई। क्या? तन मन बचन मोर पनु साचा, रघुपति पद सरोज चितुराचा। कि यदि तन मन और वचन से मेरा प्रण सच्चा है, पनुमाने प्रण सच्चा है, रघुपति पद सरोज चितुराचा, और श्री रघुनाथ जी के चरण कमलों में मेरा चित्त वास्तव में अनुरक्त है, रच बस गया है तो भगवान सगल उर्वासी तो सबके हृदय में निवास करने वाले भगवान करें मोह रघुवर के दासी। मुझे श्री रघुनाथ जी की दासी अवश्य बनाएँगे, अर्थात मेरा उनसे विवाह अवश्य कराएँगे। आगे कह रही हैं, जिह के जिह पर सत्य स्नेहु, सो तहि मिले न कछु संदेहु। और ये भी कह रही हैं कि ऐसा कहा जाता है कि जिसका जिस पर सच्चा प्रेम होता है, सो तह मिले न कुछ संदेह, वह उसे मिलता ही है, इसमें कुछ भी संदेह नहीं है। इसी प्रकार प्रभु तन चित प्रेम तन ठाना, कृपा निदान राम सब जाना। प्रभु तन चित राम जी की ओर देखकर प्रेम तन ठाना, अपने मन में भी उन्होंने अपने प्रेम तन ठाना, अपने तन में भी उन्होंने प्रेम ठान लिया। अर्थात ये ठान लिया कि ये शरीर या तो राम जी का होकर रहेगा या फिर रहेगा ही नहीं। कृपा निधान राम सब जाना, और कृपा निधान राम जी सीता जी के प्रण को जान गए। सियहि बिलोक तक्यहु धन कैसे, चितब गरुण लघु ब्यालहि जैसे। उन्होंने सीता जी को देखकर श्री बिलोक तक्यहु धन कैसे, उस धनुष की ओर इस प्रकार देखा, मानो चित्त जिस प्रकार चितब गरुण लघु ब्याल है जैसे जैसे गरुण जी सांप के ब्याल माने छोटा सा सांप। गरुण एक छोटे से सर्प के बच्चे को देखते हैं, अर्थात गरुण कहता है कि मैं बच्चे को तुरंत मार डालूँगा। उसी प्रकार राम जी ने भी उन्हीं नजरों से देखा कि ये धनुष को, छोटे से धनुष को मैं तुरंत ही तोड़ डालूँगा, जिससे कि सीता जी के मन में जो शंका है, संदेह है, वो दूर हो जाए और उनका विवाह मुझसे हो जाएगा।